नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में दो बार त्रयोदशी तिथि आती है, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरी कृष्ण पक्ष में। त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा आराधना करने का विधान है। मान्यता है कि त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा आराधना करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती है। बुधवार के दिन पड़ने वाली त्रयोदशी को बुध प्रदोष व्रत के नाम से जाना जाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2024 में माघ शुक्ल बुध प्रदोष व्रत कब है, 21 या 22 फरवरी को त्रयोदशी की तिथि क्या रहेगी, व्रत की विधि क्या है, व्रत की कथा क्या है और पूजा का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी प्रदोष व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रदोष व्रत के दिन व्रती को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करे और व्रत का संकल्प ले, भगवान शिव की पूजा आराधना करे। प्रदोष व्रत की पूजा शाम के समय प्रदोष काल में करने का विधान है, इसलिए शाम के समय एक बार पुनः स्नान आदि से निवृत्त होने के पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें। शिवलिंग को गंगा जल और गाय के दूध से स्नान कराएं। उसके पश्चात सफेद चंदन का लेप लगाएं। भगवान शिव को बेलपत्र, भांग, धतूरा, शमी का पत्ता, सफेद फूल, शहद, भस्म, शक्कर आदि अर्पित करें। ओम नमः शिवाय मंत्रों का जाप करते रहें। शिव चालीसा का पाठ करें। बुध प्रदोष व्रत की कथा को पढ़े या सुने। भगवान शिव को भोग लगाएं। भगवान शिव की आरती करें। साल 2024 में माघ शुक्ल बुध प्रदोष व्रत 21 फरवरी 2024 दिन बुधवार को है। प्रदोष काल पूजा का समय रहेगा शाम के छह बजकर पंद्रह मिनट से आठ बजकर सैंतालीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी दो घंटे बत्तीस मिनट की। त्रयोदशी तिथि का आरंभ होगा 21 फरवरी की सुबह ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट पर और समाप्ति होगी 22 फरवरी की दोपहर एक बजकर इक्कीस मिनट पर। बुध प्रदोष व्रत की कथा के अनुसार प्राचीन समय में एक नगर में एक ब्राह्मणी स्त्री रहती थी, जो पति की मृत्यु के बाद अपना पालन पोषण भिक्षा मांगकर करती थी। एक दिन जब वह भिक्षा मांगकर लौट रही थी तो उसे रास्ते में दो बालक दिखे, जिन्हें वो अपने घर ले आई। जब वे दोनों बालक बड़े हो गए तो ब्राह्मणी दोनों बालकों को लेकर ऋषि शांडिल्य के आश्रम चली गई, जहां ऋषि शांडिल्य ने अपने तपोबल से बालकों के बारे में पता कर कहा, हे देवी, ये दोनों बालक विदर्भ के राजकुमार हैं। गंधर्व नरेश के आक्रमण से इनके पिता का राजपाट छिन गया है। ब्राह्मणी और राजकुमारों ने विधि विधान से प्रदोष व्रत किया। फिर एक दिन बड़े राजकुमार की मुलाकात अंशुमति से हुई। दोनों एक दूसरे को चाहने लगे। तब अंशुमति के पिता ने राजकुमार की सहमति से दोनों की शादी करा दी। दोनों राजकुमार ने गंधर्व पर आक्रमण किया और उनकी जीत हुई। युद्ध में अंशुमति के पिता ने राजकुमारों की मदद की। दोनों राजकुमारों को अपना सिंहासन वापस मिल गया और गरीब ब्राह्मणी को भी एक खास स्थान दिया गया, जिससे उनके सारे दुख समाप्त हो गए। राजपाट वापस मिलने का कारण प्रदोष व्रत था। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।